indian army रैली भर्ती में कौन-कौन कर सकते हैं आवेदन। तो मैं आज के वीडियो में आप लोगों को बताने वाला हूं कि इंडियन आर्मी में कौन-कौन कर सकते हैं आवेदन, क्या होनी चाहिए योग्यता। तो अगर आप भी भारतीय सेना में भर्ती होना चाहते हैं तो यह वीडियो अंत तक जरूर देखिए। मैं इस वीडियो इस वीडियो में आप लोगों को बताने वाला हूं कि इंडियन आर्मी रैली भर्ती के लिए क्या होनी चाहिए शैक्षणिक योग्यता और इंडियन आर्मी रैली भर्ती के लिए क्या होनी चाहिए आयु सीमा और उसका कैसे होता है चयन प्रक्रिया और क्या-क्या होनी चाहिए शारीरिक मापदंड। तो इन सब चीज़ों के बारे में आप लोगों को जानकारी ज़रूर होनी चाहिए। अगर यह वीडियो आप लोगों को पसंद आता है तो इसे लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और इस वीडियो को अंत तक ज़रूर देखिएगा। पहला पॉइंट है दोस्तों, इंडियन आर्मी भर्ती रैली में कौन-कौन कर सकता है आवेदन। तो भारतीय सेना में अगर आप भर्ती होना चाहते हैं तो आपको यह पता होना चाहिए कि सेना में भर्ती के लिए आर्मी रैली एक प्रमुख भर्ती प्रक्रिया है। देश भर में आयोजित होने वाली विभिन्न आर्मी रैली के माध्यम से ही इंडियन आर्मी में यहाँ पर जीडी मतलब सामान्य ड्यूटी के लिए यहाँ पर क्लर्क और नर्सिंग असिस्टेंट और ट्रेडमैन आदि अन्य पदों के लिए योग्य उम्मीदवारों का तलाश करता है। हम आपको इस वीडियो के माध्यम से इंडियन आर्मी में शामिल होने के लिए निर्धारित पात्रता, मानदंड और शैक्षणिक योग्यता, भर्ती प्रक्रिया के साथ ही आर्मी भर्ती से संबंधित विस्तृत जानकारी देने जा रहे हैं। तो इस वीडियो को अंत तक जरूर देखिए। उसके बाद दूसरा पॉइंट आता है दोस्तों, इंडियन आर्मी रैली के लिए निर्धारित शैक्षणिक योग्यता। सैनिक जीडी मतलब सामान्य ड्यूटी उम्मीदवारों को मैट्रिक लेवल मतलब दसवीं पास मतलब दसवीं में प्रत्येक विषय में तैंतीस अंक और कुल योग यहाँ पर छियालीस प्रतिशत होना चाहिए। उसी तरह अगर आप ट्रेडमैन मतलब तकनीकी के क्षेत्र में जाना चाहते हैं तो आपको टेन प्लस टू मतलब बारहवीं में विज्ञान संकाय में भौतिक विज्ञान, रसायन विज्ञान और गणित और अंग्रेजी में कुल पचास प्रतिशत यहाँ पर अंक होना चाहिए तथा आईटीआई भी अगर कर लिए हैं तो अच्छा है। उसके बाद तीसरा पॉइंट आता है दोस्तों, इंडियन आर्मी रैली भर्ती के लिए क्या होनी चाहिए आयु सीमा। तो मैं आपको बता दूं कि जब इंडियन आर्मी में भर्ती लगा लिया जाता है तो आपकी उम्र साढ़े सत्रह से मिनिमम साढ़े सत्रह से अधिकतम तेईस वर्ष के बीच होना चाहिए।
उसके बाद चौथा पॉइंट आता है दोस्तों, इंडियन आर्मी रैली भर्ती में कैसा होता है चयन प्रक्रिया। तो चयन प्रक्रिया वार्षिक रूप से ओपन रैली सिस्टम के माध्यम से की जाती है। क्षेत्रीय भर्ती कार्यालयों में निम्न चरणों में भर्ती प्रक्रिया पूर्ण की जाती है। Document verification, physical fitness test होता है, फिजिकल मेजरमेंट, मेडिकल टेस्ट, लिखित परीक्षा और मेरिट के आधार पर उम्मीदवारों का चयन होता है। यहाँ पर डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशंस में मार्कशीट वेरिफिकेशन, जाति प्रमाण पत्र वेरिफिकेशन, राष्ट्रीयता प्रमाण पत्र वेरिफिकेशन आदि शामिल होते हैं। डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के बाद योग्य उम्मीदवारों का फिजिकल फिटनेस टेस्ट लिया जाता है दोस्तों। ठीक है, तो स्क्रीनिंग प्रोसेस में फिजिकल फिटनेस टेस्ट मतलब पीएफटी, इसका शॉर्टकट नेम है पीएफटी, फिजिकल फिटनेस टेस्ट का आयोजन किया जाता है। स्क्रीनिंग प्रोसेस में उम्मीदवारों की शारीरिक योग्यता एवं फिटनेस के परीक्षण के लिए फिजिकल फिटनेस टेस्ट पीएफटी अनिवार्य है और सभी श्रेणियों के लिए आवश्यक भी है। सभी श्रेणियों मतलब आपका जीडी हो गया, ट्रेडमेन हो गया और नर्सिंग असिस्टेंट और क्लर्क, ये आदि के लिए सभी के लिए पीएफटी अनिवार्य मांगा जाता है। फिजिकल फिटनेस टेस्ट में आ, निम्न टेस्ट का आयोजन भी किया जाता है, जैसे कि सहन शक्ति परीक्षण के लिए आपको 1600 मीटर दौड़ लगभग पाँच मिनट में पूरा करना होता है। उसके बाद आपको साहस के लिए 9 फीट चौड़ी खाई को कूदकर पार करना भी होता है। फुर्ती के लिए जीग जैग बैलेंस का परीक्षण भी किया जाता है। उसके बाद चयन प्रक्रिया का अगला चरण होता है लिखित परीक्षा। ठीक है दोस्तों, जब आप पीएफटी पास करते हैं उसके बाद आपको लिखित परीक्षा देनी होती है। उसके बाद अगर लिखित परीक्षा में पास हो जाते हैं तो उसके बाद मेडिकल के लिए आपको बुलाया जाता है। ठीक है, मैं आशा करता हूँ दोस्तों यह वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अगर यह वीडियो अच्छा लगा है तो इसे लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और इस वीडियो को अपने दोस्तों के बीच, अपने फ्रेंड्स के बीच शेयर करना ना भूलें। इस वीडियो से इंडियन आर्मी के बारे में बहुत कुछ आपको जानकारी हासिल हुआ होगा। अगर इस वीडियो से संबंधित कुछ आ, पूछना है तो हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर पूछ सकते हैं। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे। जय हिंद, जय भारत, जय छत्तीसगढ़।